क्या देश के प्रधानमंत्री अब दोबारा उनको ये सब बातें सुननी पड़ रही हैं? अभी भी वो रिएक्ट नहीं करेंगे क्या देश के प्रधानमंत्री? क्यों नहीं रिएक्ट करना चाह रहे? प्रधानमंत्री को समझना चाहिए कि सस्पेंशन पनिशमेंट नहीं है। हम प्रधानमंत्री से अपील कर रहे हैं कि आप सिर्फ Nupur Sharma के प्रधानमंत्री नहीं हैं, आप देश के 133 करोड़ जनता के प्रधानमंत्री हैं, जिसमें 20 करोड़ के करीब मुसलमान भी हैं। आपको ये भी देखना पड़ेगा। तो हम प्रधानमंत्री से पूछना चाह रहे हैं कि वो Nupur Sharma को कब तक बचाएंगे, क्यों नहीं अरेस्ट करवाते आप? और तीसरी बात यह है कि hyderabad में उनकी National Executive Committee की मीटिंग हो रही है और Nupur Sharma उसकी मेंबर हैं। क्या देश के प्रधानमंत्री Nupur Sharma को दावत दी है hyderabad में आने के लिए? क्या एनईसी उस पर बात करेगी? आपकी एनईसी की मेंबर हैं, आप कहेंगे हमने Suspend किया। किससे Suspend किया आपने? आपने Spokeperson से Suspend किया उनको, एनईसी की मेंबर आज भी है वो। तो इसीलिए हम देश के प्रधानमंत्री से ये फिर से हमारा डिमांड करते हैं कि वो Nupur Sharma को अरेस्ट करवाएं और उन पर जो आईपीसी सीआरपीसी का सेक्शन लगता है उसके मुताबिक कार्रवाई करें। कब तक बचाएंगी भाजपा? भाजपा बचा रही है Nupur Sharma को। आप Nupur Sharma को बचा रहे हैं, दूसरी तरफ जुबैर को गिरफ्तार कर रहे हैं। Nupur Sharma को आप बचा रहे हैं, दूसरी तरफ आप एक महिला के नाम पे घर है, उसके शौहर के नाम पे नोटिस देकर घर तोड़ देते हैं। क्यों कर रहे हैं सर? हम देश के प्रधानमंत्री से फिर से डिमांड कर रहे हैं कि फौरन और खास तौर से आज जो Supreme Court ने जो कहा है आप उसको सामने रखिए, उसको गिरफ्तार करवाइए, कानून को अपना काम करने दीजिए बस।